नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही प्रिय चैनल प्राचीन ज्ञान में। दोस्तों, चैत नवरात्रि के बारे में हर वेद पुराण में यही लिखा हुआ है कि इस दौरान अगर आप माता रानी के सामने थोड़ी सी पूजा पाठ सही से कर लेते हैं, आपकी कोई भी मनोकामना हो वो अवश्य ही पूरी हो जाती है। इस बार चैत्र नवरात्रि की शुरुआत 22 मार्च 2023 से होगी। इसका समापन 30 मार्च 2023 को होगा। और इस दौरान आप पान के उन महा उपायों को कर लेते हैं जिसके बारे में हमारे वास्तुशास्त्र में लिखा हुआ है, तो अवश्य ही आपकी कोई भी मनोकामना हो वो पूरी होगी। दोस्तों, पान जिसको संस्कृत में तांबुल बोलते हैं, इसके अंदर अनगिनत चमत्कारी शक्तियां पाई जाती हैं। आप लोगों के लगातार हमारे पास कमेंट आ रहे हैं कि गुरुजी हमें कोई एक सरल सा उपाय बता दीजिए जिससे हमारी मनोकामना तुरंत पूरी हो जाए। और इस पर हम कई दिनों से वीडियो नहीं बनाए थे क्योंकि दोस्तों ऐसा कोई उपाय ही नहीं था। लेकिन चैत्र नवरात्रि के दौरान पान के उन उपायों को आप कर लेते हैं जो हमारे वास्तुशास्त्र वेद पुराणों में लिखे हुए हैं, अवश्य ही आपकी हर मनोकामना हर इच्छा पूरी हो सकती है। दोस्तों, आप खुद चाहे किसी भी वेद पुराण को उठा के देख लें, धर्मशास्त्र की किताब को उठा कर के देख लें, आपको यही देखने को मिलेगा मनोकामना पूर्ति के लिए पान के ही उपाय किए जाते हैं और वो सिर्फ चैत्र नवरात्रि के दौरान ही आप कर सकते हैं। आप सब लोग ने ये देखा भी होगा, हिंदू धर्म में कई देवी देवताओं को भोग लगाने के बाद पान के पत्ते, लौंग और इलायची का अवश्य ही इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म में कई देवी देवताओं को पान का पत्ता बहुत ही ज़्यादा प्रिय होता है। कहा जाता है कि पान के पत्ते का किया गया उपाय कभी भी खाली नहीं जाता है। आपका व्यापार ठप पड़ा है, नौकरी प्राप्ति के लिए आप परेशान हो चुके हैं, संतान प्राप्ति के लिए प्रयास कर करके आप थक चुके हैं, आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है, धन आने के सारे रास्ते बंद हो गए हैं, आपकी बेफिजूल खर्ची बढ़ती चली आ रही है, आपके हाथ में पैसा रुक नहीं रहा है। तो दोस्तों, पान के पत्ते का वह महा उपाय कर लीजिए जो सिर्फ चैत्र नवरात्रि के दौरान किया जाता है। अवश्य ही आपका जो व्यापार ठप पड़ा है वो चल पड़ेगा, अच्छी नौकरी मिल जाएगी, आपके हाथ में पैसा आएगा, पैसा आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे, आपकी जो भी मनोकामना होगी वो अवश्य ही पूरी हो जाएगी, आपके जीवन से दोष के जो भी प्रकोप हैं वह खत्म हो जाएंगे। बस आपको चैत नवरात्रि के दौरान माता रानी के सामने सच्ची श्रद्धा से पूजा करना है, पान के पत्ते के उन उपायों को करना है जिसके बारे में हमारे धर्मशास्त्र में लिखा हुआ है। और दोस्तों, आपको जीवन में कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक सकता। कहने का मतलब यह है दोस्तों, तांबुल का पत्ता मतलब पान का पत्ता कोई साधारण सा पत्ता नहीं है। इसको गलती भी मत कीजिएगा आप लोग साधारण पत्ता समझने की। यह एक ऐसा पत्ता है जो अवश्य ही आपके जीवन की हर परेशानी को ख़त्म कर सकता है और आपके जीवन में सुख समृद्धि का आवास ला सकता है। इसलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से हाथ जोड़ करके विनम्र निवेदन है दोस्तों कि अगर आप भी चाहते हैं कि माता रानी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आपके जीवन में कभी धन की कमी ना हो, किसी भी परेशानी का आपको सामना ना करना पड़े तो पूरी श्रद्धा से और पूरे विश्वास से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, जय माता दी। दोस्तों, एक काम कीजिएगा, अपनी राशि कमेंट बॉक्स में अवश्य ही डाल दीजिएगा, ताकि आपकी राशि के अनुसार ऐसा कोई उपाय हमारे सामने निकल करके आता है जिससे आपको लाभ पहुँच सके तो उसका रिप्लाई हम कमेंट बॉक्स में आपके आके दे देंगे। इसलिए अपनी राशि कमेंट बॉक्स में डालना मत भूलिएगा और वीडियो अवश्य ही लाइक कर दीजिएगा। तो आपको हम पान के पत्ते के उन महा उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन उपायों को अगर आप जान जाते हैं तो आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट, दरिद्रता खत्म हो जाएगी। आपके जीवन में सुख, समृद्धि, धन, दौलत, ऐश्वर्य की आपको प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, इन उपायों को कहीं पर लिख लीजिए, क्योंकि दोस्तों यह उपाय सिर्फ साल में चैत्र नवरात्रि के दौरान ही किए जा सकते हैं। इसलिए दोस्तों, इन उपायों को कोई साधारण उपाय मत समझिएगा, ये महा उपाय हैं और इनको आप अगर करते हैं तो अवश्य ही आपके जीवन की हर परेशानी खत्म हो जाएगी। सबसे पहला उपाय, कर्ज मुक्ति का उपाय। दोस्तों, कई लोग कर्ज लेते हैं अपने व्यापार को चलाने के लिए, घर बनवाने के लिए, ज़मीन खरीदने के लिए, और वो कर्ज को पहले थोड़ा-थोड़ा करके पाटने लगते हैं, लेकिन फिर उसके मायाजाल में फंसते चले जाते हैं और उसके बाद उसी के कर्ज के चक्कर में उनका सब कुछ लुट जाता है। लेकिन दोस्तों, अब आप परेशान मत हो, पान के पत्ते का वह उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं जो अगर आप करते हैं तो अवश्य ही आप कर्ज के मायाजाल से निकल आएंगे। बहुत आसान सा उपाय है दोस्तों। चैत्र नवरात्रि के दौरान आप लोगों को किसी भी दिन सुबह के वक्त यह करना है कि पान का जो पत्ता होता है उस पर आपको सिंदूर से जय माता दी लिख देना है। घर के पास कोई भी नवदुर्गा का पंडाल लगा हो वहाँ पर आपको जाना है। जो सुबह की आरती वहाँ पर होगी, आप लोगों को बस यह करना है कि उस वक्त उस पान के पत्ते को माता रानी के दाएं चरण से छुआ करके आपको अपनी तिजोरी में उत्तर दिशा की तरफ रख देना है। अगर आप इतना करते हैं, अवश्य ही आप इस नवरात्रि के बाद कर्ज के मायाजाल से निकल जाएंगे। एक बात का जरा ध्यान रखिएगा, जैसे ही आप कर्ज पाट लेते हैं, जैसे ही आपका कर्जा खत्म हो जाता है, इस पान के पत्ते को बहती नदी में बहा दीजिएगा। यह उपाय सिर्फ आप चैत्र नवरात्रि के दौरान ही कर सकते हैं। अब जो दूसरा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, यह उपाय अगर आप करते हैं तो लगातार आपके व्यापार में जो आपको घाटा हो रहा है वह घाटा होना बंद हो जाएगा। जो आपका व्यापार ठप पड़ा हुआ है वह वापस से चल पड़ेगा। उपाय बहुत ही आसान सा है दोस्तों। यह उपाय आपको माता रानी के मंदिर में करना है। देखिए, पहला उपाय जो हमने आपको बताया था वह तो आपको पंडाल में करना था। पंडाल का मतलब ये होता है जो घर के पास आपके माता दुर्गा जी का एक पंडाल लगाया जाता है, जहाँ पर माता रानी की एक मूर्ति लाई जाती है, उसके बाद उसका विसर्जन किया जाता है। पहला उपाय आपको वहाँ करना था, ये आप लोगों को मंदिर में करना है। एक पान का पत्ता लीजिए, चैत्र नवरात्रि के दौरान एक गाय के दूध से बना हुआ घी का दीपक लीजिए। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो दीपक आप ले रहे हैं गाय के दूध के बने हुए घी का दीपक होना चाहिए, वरना आपकी ये पूजा संपन्न नहीं मानी जाएगी। अब आपको किसी भी माता रानी जी के मंदिर जाना है, वहाँ पर आपको ये दीपक जलाना है। आप लोगों को ये पान के पत्ते को माता रानी के दाएं चरण से छुआना है। और दोस्तों, आप लोग जहाँ भी व्यापार करते हैं, जहाँ से पैसे का लेन देन करते हैं, वहाँ पर इस पत्ते को रख लेना है। चैत्र नवरात्रि के दौरान आप यह पत्ता रख लीजिए और मान के चलिए दोस्तों, माता रानी जी के आशीर्वाद से अवश्य ही अवश्य ही आपका व्यापार चल पड़ेगा।
तीसरा उपाय जो हम आपको बताने आ रहे हैं दोस्तों, यह उपाय बहुत ही आसान सा उपाय है, लेकिन अगर आप पान के पत्ते के उपाय से यह करते हैं तो मान के चलिए अवश्य ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। आपकी कोई भी मनोकामना है, कोई भी मनोकामना है, संतान प्राप्ति की, नौकरी प्राप्ति की या कोई भी मनोकामना है, यह उपाय आप कीजिए। यह नवरात्रि के नौ के नौ दिन आपको करना होगा और ध्यान रखिएगा दोस्तों, यह सुबह के वक्त आपको उपाय करना है। माता रानी की जो आपके घर पर चौखट आपने लगाई है, यहाँ पर आपको एक पान का पत्ता प्रतिदिन रखना है सुबह नहाने धोने के बाद। आपको एक गुलाब का फूल लेना है जिसमें ग्यारह पंखुड़ी हो। अब आपको क्या करना है कि माता रानी के सामने एक घी का दीपक जलाना है, वो भी गाय के दूध का। अब आपको अपनी मनोकामना बोलनी है, एक गुलाब की पंखुड़ी रखनी है, फिर अपनी वही मनोकामना लगातार ग्यारह बार बोलनी है और लगातार ग्यारह बार आपको पंखुड़ी रखनी है। और प्रतिदिन प्रतिदिन इसी पान के पत्ते को एक एक लाल कपड़े में बाँध बाँध के रखते जाना है। नौ दिन तक आपको यह प्रक्रिया करनी है। नौ दिन के बाद आपको इन्हीं पत्तों को, ग्यारह पत्तों को बहती हुई नदी में विसर्जित कर देना है। अवश्य ही जो आपकी मनोकामना होगी चैत्र नवरात्रि के बाद पूरी हो जाएगी। तीसरा उपाय है दोस्तों, वह एक ऐसा उपाय है कि आप मेहनत करते हैं, आप परिश्रम करते हैं, परंतु आप थक गए हैं, आपको उसका फल नहीं मिल रहा है। आप चाहते हैं कि आपकी मेहनत का फल भी आपको मिले, आपकी परिश्रम का भी फल आपको मिले और आप अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा कामयाब हो, तो यह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने आ रहे हैं। आपको दोस्तों बस यह करना है कि एक मौली धागे का बंडल लेना है। मौली धागे का बंडल ले लीजिए, उसमें नौ गांठें लगा लीजिए। आपको ग्यारह पान के पत्ते लेना है और इन दोनों को ले जा करके किसी भी माता रानी जी के मंदिर में दान कर देना है। अगर आप इतना करते हैं तो मान के चलिए जो भी आपके ऊपर दोष लगे हुए थे या जो भी आपके ऊपर बाधाएँ आ रही थी, जो भी आपके ऊपर परेशानियाँ आ रही थी, जिसकी वजह से आप मेहनत कर रहे थे, परिश्रम कर रहे थे, परंतु आपको उसका फल नहीं मिल पा रहा था, अब ऐसा नहीं होगा। आप जो भी मेहनत करेंगे, जो भी परिश्रम करेंगे, अवश्य ही माता रानी जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में कामयाब होंगे। अब दोस्तों आपको ऐसा लगता है कि आपके शत्रु आपके पीछे पड़े हुए हैं, वो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं और आप बहुत इस चीज़ को लेकर परेशान हैं। आप जहां भी कार्य करते हैं वहां पर आपके दुश्मन बन गए हैं, आप व्यापार करते हैं आपके दुश्मन आपके खिलाफ खड़े हुए हैं, आप चाहते हैं कि इन लोगों से आपको छुट्टी मिल जाए, तो आपको क्या करना चाहिए? एक बहुत सरल सा उपाय बताया गया है हमारे धर्मशास्त्र में। नवरात्रि के नौ दिनों में से किसी भी एक दिन आपको माता रानी जी के मंदिर जाना है, इक्कीस पान के पत्ते के साथ एक त्रिशूल दान कर देना है। त्रिशूल चाहे आप छोटा दान कर दीजिए चाहे बड़ा दान कर दीजिए, वो आपकी इच्छा पर है। अगर आपने इतना कर दिया, आपके जो शत्रु आपको नुकसान पहुंचाना चाहते थे, आपको हानि पहुंचाना चाहते थे, यकीन मानिए दोस्तों माता रानी के आशीर्वाद से वो आपका कुछ भी नहीं कर पाएंगे, आपके शत्रु आपके सामने घुटने टेक देंगे। ये पान के पत्ते और त्रिशूल का वो महा उपाय है जो दोस्तों कई लोग करते हैं चैत्र नवरात्रि के दौरान, और अगर आपने यह कर लिया तो मान के चलिए आपके शत्रुओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों अब जो आपको हम उपाय बताने आ रहे हैं, यह उपाय बहुत ही आसान सा उपाय है, इसलिए इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। होता क्या है दोस्तों, नौकरी पाने के लिए लोग तरस जाते हैं, मेहनत कर करके थक जाते हैं, लेकिन उनकी नौकरी नहीं लगती है और उनका मनोबल तब टूट जाता है जब वो ये देखते हैं कि उनसे कमज़ोर व्यक्ति की नौकरी लग गई है। तो अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो लोग नौकरी की तैयारी कर रहे हैं परंतु उनकी नौकरी नहीं लग पा रही है, तो आप यह महा उपाय जरूर कर लीजिएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना मत भूलिएगा। देखिए उपाय बड़ा सरल सा है।
जैसा आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे हैं, एक पान का पत्ता, पिसी हुई हल्दी, दो लौंग, एक रुपये का सिक्का आपको लेना है। सिर्फ इतना लेना है। फिर से हम बता दे रहे हैं, पान का पत्ता, उस पर चावल रख दीजिए, दो लौंग, एक सिक्का और पिसी हुई हल्दी आपको ले लेना है। इतना आप ले लीजिए। इतना लेने के बाद आपको इस लाल कपड़े में, एक लाल कलर की पोटली में इन सब चारों चीज़ों को डाल देना है। इसको मौली धागे से बांध दीजिए। माता रानी की जो भी आपके घर पर चौखट है, इसको वहाँ पे नौ दिन के लिए छोड़ दीजिए। नौ दिन आपको सुबह शाम दीपक जलाना है नौकरी की मनोकामना पूर्ति के लिए, और मनोकामना बोलते रहना है। नौ दिन के बाद जब विसर्जन हो जाएगा जिस दिन, उसके बाद आपको यह पोटली उठा करके बहती नदी में बहा देना है। इतना बस आपको करना है। आपकी नौकरी लगने में जो भी बाधाएं आ रही थी, जो भी परेशानियां आ रही थी, वो बाधाएं, वो परेशानियां हट जाएंगी और अवश्य ही माता रानी जी के आशीर्वाद से आपकी एक अच्छी नौकरी लग जाएगी और अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा तरक्की करेंगे। दोस्तों, ये एक ऐसा उपाय है जिस व्यक्ति ने भी किया है उसको माता रानी जी के आशीर्वाद से अवश्य ही नौकरी की प्राप्ति हुई है। तो दोस्तों, आप यह उपाय करना मत भूलिएगा और आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है।